की जवाबी कार्रवाई के बाद कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau के तेवर नरम पड़ चुके हैं। उन्होंने बयान जारी कर यह साफ कर दिया कि संसद में दिया गया बयान किसी भी तरह से भारत को उकसाने की कोशिश नहीं थी। एक रोज पहले कनाडा के प्रधानमंत्री ने वहां की संसद में khalistani आतंकी hardeep singh nijjar की हत्या पर भारत के खिलाफ बयान दिया था। उन्होंने आरोप लगाया था कि निज्जर की हत्या में कनाडा की जांच एजेंसियों को भारत के एजेंट्स का हाथ होने का शक है। ट्रूडो के आरोपों को भारत सरकार ने निराधार और झूठा बताया। भारत के विदेश मंत्रालय ने भारत के आंतरिक मामलों में दखल देने का आरोप लगाते हुए कनाडा के सीनियर राजनयिक को पांच दिनों के अंदर भारत छोड़ देने का आदेश दिया। इन सब के बीच कनाडा पर भारत की जवाबी कार्रवाई के बाद वहां के प्रधानमंत्री justin trudeau के तेवर नरम पड़ गए। उन्होंने इस मामले में सफाई देते हुए यह कहा कि उनका इरादा भारत को उकसाने का नहीं था, बल्कि वो तो चाहते थे कि इस मामले में भारत सरकार उनसे बात करे। लेकिन इसी बीच कनाडा ने वहां मौजूद भारतीय राजदूत को निष्कासित कर दिया।
Government of India needs to take this matter with the utmost seriousness. We are doing that. We
Canada के इस कदम के बाद भारत ने भी पलटवार करने में देरी नहीं लगाई। दिल्ली में मौजूद कनाडा के राजदूत को तलब किया गया। पांच मिनट के अंदर उन्हें सच्चाई से वाकिफ कराते हुए निष्कासित कर दिया गया।
क्योंकि इससे ठीक पहले बिना किसी जानकारी के कनाडा के विदेश मंत्रालय ने भारत के राजनयिक को निकालने का आदेश दे दिया। khalistan समर्थकों के मुद्दे पर दोनों देशों के बीच बढ़े तनाव के बीच कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau ने वहां की संसद में झूठे आरोप लगाकर भारत के खिलाफ जहर उगला। संसद में अपने भाषण के दौरान ट्रूडो ने आरोप लगाया कि अठारह जून को khalistan समर्थक आतंकी hardeep singh nijjar की हत्या में भारत का हाथ था और इसकी पूरी प्लानिंग भारत की खुफिया एजेंसियों ने रची थी। khalistan के मुद्दे पर कनाडा की संसद में justin trudeau ने भारत के खिलाफ झूठ का पुलिंदा खोल दिया।
Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar.
Canada के प्रधानमंत्री वहां की संसद में भारत के खिलाफ झूठ पर झूठ बोलते दिखे। khalistan समर्थकों और अलगाववाद के मुद्दे पर संसद में उन्होंने एक शब्द भी नहीं बोला। कनाडा के प्रधानमंत्री ने वहां की संसद में भारत के खिलाफ जहर ही नहीं उगला, बल्कि कनाडा में भारत के एक राजनयिक को भी देश से निकालने के लिए आदेश दे दिए, जिसके बाद दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ गया। लेकिन कनाडा की इस बेतुकी हरकत और झूठे आरोपों पर भारत सरकार ने करारा जवाब दिया। भारत ने कनाडा के राजनयिक को फटकार लगाते हुए पांच दिनों के अंदर भारत छोड़ देने का आदेश दे दिया, क्योंकि उन पर भारत के आंतरिक मामलों में दखल देने के आरोप लग रहे थे। भारत के विदेश मंत्रालय ने कनाडा के प्रधानमंत्री की तरफ से लगाए गए सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया। विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर दो टूक कहा कि कनाडा के सभी आरोप बेतुके और झूठे हैं। विदेश मंत्रालय ने कनाडा के प्रधानमंत्री के आरोपों को निराधार बताकर khalistani आतंकवादियों और चरमपंथियों से ध्यान हटाने की कोशिश बताया। अपने बयान में विदेश मंत्रालय ने इस बात का भी जिक्र किया कि इस तरह के आरोप कनाडा के प्रधानमंत्री ने दिल्ली में हुई जी ट्वेंटी की बैठक के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने भी रखे थे।
तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उसी वक्त उन्हें पूरी तरह से खारिज कर दिया था।
भारत के विदेश मंत्रालय ने आरोप लगाया कि अलगाववादियों और khalistan समर्थक आतंकियों को कनाडा में पनाह दी गई, जो भारत की संप्रभुता और अखंडता के लिए खतरा है।